एक बार एक टीचर क्लास में पढ़ा रहे थे। बच्चों को कुछ नया सिखाने के लिए टीचर ने जेब से सौ रुपए का एक नोट निकाला। अब बच्चों की तरफ वह नोट दिखाकर उन्होंने कहा, क्या आप लोग बता सकते हैं कि ये कितने रुपए का नोट है? सभी बच्चों ने कहा, सौ रुपए का। टीचर कहते हैं, इस नोट को कौन-कौन लेना चाहेगा? सभी बच्चों ने हाथ खड़ा किया। अब उस टीचर ने उस नोट को मुट्ठी में बंद करके पूरी तरह मसल कर बुरी तरह से कुचल सा गया। अब टीचर ने फिर से बच्चों को नोट दिखाकर कहा कि अब यह नोट कुचल सा गया है, अब इसे कौन लेना चाहेगा? सभी बच्चों ने फिर से हाथ उठा दिया। अब उस टीचर ने उस नोट को जमीन में फेंका और अपने जूते से बुरी तरीके से कुचल दिया। फिर टीचर ने नोट उठाकर फिर से बच्चों को दिखाया और पूछा, अब इसे कौन लेना चाहेगा? सभी बच्चों ने फिर से हाथ उठाया। अब टीचर ने कहा, बच्चों आज मैंने तुमको एक बहुत बड़ी बात बताई है। ये सौ रुपए का नोट था। जब मैंने इसे हाथ से कुचला तो ये नोट कुचल गया, लेकिन इसकी कीमत सौ रुपए ही रही। इसके बाद जब मैंने इसे जूते से मसला तो ये नोट गंदा हो गया, लेकिन फिर भी इसकी कीमत सौ रुपए ही रही। ठीक वैसे ही इंसान की जो कीमत है वह इंसान की कीमत है और इंसान की जो काबिलियत है वो हमेशा वही रहती है। आपके ऊपर चाहे कितनी भी मुसीबत आए, कितनी भी मुश्किलें आ जाएं, चाहे कितनी मुसीबतों की धूल आपके ऊपर गिरे, लेकिन आपको अपनी कीमत नहीं गंवानी है। आप कल भी बेहतर थे और आज भी बेहतर हैं। तो दोस्तों, आज की कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।